स्टूडेंट्स, कल हमने फोटोसिंथेसिस का इंट्रोडक्शन देखा था, उसके डेफिनेशन क्या होती है, रिएक्शन किस प्रकार होती है, उसके बाद उसकी हिस्ट्री देखी थी, इम्पोर्टेंस देखा फोटोसिंथेसिस का, और साथ ही में विजिबल स्पेक्ट्रम देखा था, और लास्ट में क्लोरोफिल ए, बी तथा केरोटिन का एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम देखा था। उसके बाद आज हम देखते हैं लाइट एब्जॉर्बिंग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कौन कौन से होते हैं, पहले उनके बारे में देखते हैं कितने टाइप के होते हैं। देन आफ्टर हम क्लोरोफिल जो मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है उसकी स्ट्रक्चर के बारे में देखेंगे और उसके सिंथेसिस के बारे में आज के वीडियो में ये पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लाइट एब्जॉर्बिंग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट की बात करें तो फोटोसिंथेसिस रिएक्शन में जो लाइट है, सनलाइट है, उसका एब्जॉर्प्शन करने के लिए, अवशोषण करने के लिए और फिर उस लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में परिवर्तित करने के लिए कुछ पिगमेंट्स होते हैं, उन्हें हम कहते हैं फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स। ये फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं वो चार टाइप के होते हैं। सबसे पहला है क्लोरोफिल, फिर होते हैं कैरोटिनॉइड्स, तीसरे बिली प्रोटीन और चौथे टेरिडीन्स। तो चार टाइप के लाइट एब्जॉर्बिंग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं। पहले जो दो होते हैं क्लोरोफिल और कैरोटिनॉइड्स, ये इनको बेसिकली कहते हैं कि ये मेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं। बाकी ये जो दो हैं बिलीरुबिन और टेरिडीन्स, इनको हम एसेसरी कहते हैं। तो ये जो ऊपर वाले क्लोरोफिल और कैरोटीन्स हैं, ये उच्च श्रेणी के जो प्लांट्स होते हैं उनमें पाए जाते हैं, जबकि बिली प्रोटीन्स जो हैं वो बिली प्रोटीन्स को क्रोमोप्रोटीन्स भी कहते हैं। ये रेड एल्गी और जो ब्लू ग्रीन एल्गी हैं बीजीए, उनमें पाए जाते हैं। चौथे जो टेरिडाइंस हैं, ये कुछ बैक्टीरिया, एल्गी और फंग, फंगस इनमें पाए जाते हैं। तो अब हम देखते हैं सबसे पहले क्लोरोफिल पिगमेंट के बारे में। क्लोरोफिल पिगमेंट कौन कौन से होते हैं? तो सबसे पहले हम हमें पता है क्लोरोफिल की बात करें तो हमने पहले पढ़ा है, इसके टाइप फर्स्ट ईयर में देखा था क्लोरोफिल के टाइप। तो वहाँ पे देखा था कि chlorophyll A, chlorophyll B, C, D, E, आजकल तो एफ की भी खोज कर ली गई है। तो और साथ ही bacterio chlorophyll A, bacterio chlorophyll B तथा बैक्टीरियो विरिडिन और क्लोरोबियम क्लोरोफिल। तो ये हैं क्लोरोफिल के टाइप। कौन कौन से क्लोरोफिल के टाइप बोले? Chlorophyll A, B C D E और हमने कहा आजकल एफ़ भी खोज लिया गया। साथ ही ये तो हमने कहा ए और बी क्लोरोफिल है, ये किसमें पाए जाते हैं? ये प्लांट्स में पाए जाते हैं और एल्गी में भी पाए जाते हैं। इनमें से जो ये ए है वो सार्वत्रिक होता है, सब में पाया जाता है, और बी है वो इसको असिस्ट करने का काम करता है एक तरह से। ये मुख्य पिगमेंट है क्लोरोफिल ए और ये सब में पाया जाता है क्लोरोफिल ए। ये क्लोरोफिल ए जो होता है वो होता है ब्लू ग्रीन और क्लोरोफिल बी जो होता है वो होता है येलो ग्रीन। और उच्च श्रेणी के पौधों में अगर इनका अनुपात देखें तो ये ए और बी है वो दो अनुपात एक में प्रेजेंट होते हैं। और अगर इन ए और बी का मूलानुपाती सूत्र देखें तो इस ए का होता है सी पचपन एच बहत्तर O five N four M G, क्योंकि क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर हम देखेंगे उसके बीच में जो कोर मेटल होती है वो कौन सी होती है, मैग्नीशियम। बी में क्या होगा, क्लोरोफिल बी का मूलानुपाती सूत्र होता है C fifty five H seventy, यहाँ सेवेंटी हो जाएगा, O six N four M G. तो ये दोनों का मूलानुपाती सूत्र है ए और बी का। तो हमने कहा ये बेसिकली ए और बी हैं वो किसमें होते हैं, प्लांट्स में, जबकि बाकी A B B B C D E ये एल्गी में। एल्गी भी एक तरह के प्लांट्स हैं लेकिन वो वेल डेवलप नहीं है, तो ये तो वेल डेवलप प्लांट्स में होंगे और केवल वेल डेवलप प्लांट्स में ए और बी होते हैं, सी डी ई ये नहीं होते, जबकि एल्गी में ये सारे होते हैं। साथ ही बैक्टीरिया में और क्लोरोफिल होते हैं जिन्हें बैक्टीरियो क्लोरोफिल ए, बैक्टीरियोविरिडिन और क्लोरोबियम क्लोरोफिल कहते हैं। अब हम देखें कि ये किस किसमें होते हैं, तो क्लोरोफिल ए हमने कहा सार्वत्रिक होता है, बी होता है वो जैसे ग्रीन एल्गी में होता है और उच्च श्रेणी के पौधों में होता है, जबकि क्लोरोफिल ए के साथ सी होता है वो किस किसमें होता है, जैसे फियोफाइसी के सदस्य हैं, डायटम है, डायनोफ्लैजिलेट, क्राइसोमोनाड्स, इन सब में, लेकिन इनमें बी नहीं होता, सिर्फ सी होता है ए के साथ में। और जो रेड एल्गी होते हैं उनमें बी के जगह क्या कौन सा होता है, डी होता है। ई है वो किसमें पाया जाता है, ए के साथ में कौन से शैवालों में, जो येलो ग्रीन कलर के होते हैं। और जो बैक्टीरियो क्लोरोफिल ए और बी हैं वो होते हैं पर्पल फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, जबकि बैक्टीरियोविरिडिन है वो ग्रीन फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में पाए जाते हैं।
उसके बाद हम देखें कि ये जो क्लोरोफिल है वो कार्बनिक विलायकों में विलयशील होता है। उसके बाद हम देखते हैं इसकी स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे पहले इसके स्ट्रक्चर की स्टडी विल स्टार्टर, स्टोल और फिशर ने 1912 में की थी। उसके बाद 1960 में इस पिगमेंट का वुडवर्ड द्वारा सफलतापूर्वक सिंथेसिस भी किया गया था। तो जितने भी क्लोरोफिल हैं, ये ए बी सी डी ई साथ ही बैक्टीरियोक्लोरोफिल, इन सब की स्ट्रक्चर बेसिकली सेम ही होती है। स्ट्रक्चर में देखें तो लगभग समान होती है। अब क्लोरोफिल की हम, हम स्ट्रक्चर देखें तो कैसी होती है उसमें, ये स्ट्रक्चर है क्लोरोफिल की। इसमें ये वाला पार्ट होता है, इसको बोलते हैं पोरफायरिन, और ये वाला जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं फाइटिल, फाइटोल। तो इसको हेड बोलते हैं। हेड पार्ट क्लोरोफिल के दो पार्ट होते हैं इसके स्ट्रक्चर में, एक हेड और दूसरा टेल। जो हेड होता है उसको बोलते हैं पोरफायरिन पार्ट और इसको बोलते हैं फाइटोल। ये पोरफायरिन होता है, उसमें चार पायरोल रिंग्स होते हैं, याद रखना, एक दो तीन चार, और ये चारों पायरोल रिंग्स आपस में जुड़ी होती हैं और बीच में उनमें ध्यान रखना क्लोरोफिल में कौन सा मेटल होता है, मैग्नीशियम होता है। इसमें कौन सा आयन होगा, मैग्नीशियम आयन होगा। और ये चार पायरोल रिंग है और ये चारों पायरोल रिंग और ये मैग्नीशियम ये मिलके क्या बनाते हैं, पोरफायरिन, और ये पार्ट क्या बनाएगा, फाइटोल। इस फाइटोल का फॉर्मूला होता है C twenty H thirty nine O H. अब हम देखें कि एक फिशर नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इन पायरोल वलयों के कार्बनों को नंबर, नंबरिंग दे दी थी। उन्होंने जैसे यहाँ दिया है C one, C two, C three, C four, sorry C four, C five, C six, C seven और सी एट, ऐसे करके। अब जो सी सेवन नंबर का है उससे एक यहाँ ये फाइटोल रिंग जुड़ी हुई होती है और ये फाइटोल है वो कार्बोक्सिलिक वर्ग के एस्ट्रीकरण द्वारा संयुक्त होता है। यहाँ देखो ये ये दिख रहा है सी ओ ओ तो ये यहाँ पे फाइटोल रिंग जुड़ी हुई है। ये है क्लोरोफिल ए की स्ट्रक्चर, ठीक है। अब क्लोरोफिल बी में थोड़ा सा डिफरेंस है। ये जो क्लोरोफिल ए में तीन नंबर कार्बन पे मिथाइल ग्रुप होता है, क्लोरोफिल बी में इस मिथाइल ग्रुप का क्या बन जाता है, फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मिल ग्रुप से ये रिप्लेस कर देता है तो क्लोरोफिल बी बन जाता है। या हम ये भी कह सकते हैं कि क्लोरोफिल बी है वो क्लोरोफिल ए का एल्डिहाइड है, क्योंकि ये ग्रुप कौन सा है, एल्डिहाइड ग्रुप, और मिथाइल ग्रुप अगर सी एच ओ नहीं है सिर्फ मिथाइल है तो ये है क्लोरोफिल ए, और अगर मिथाइल की जगह हम फॉर्मिल कर दें तो ये क्लोरोफिल बी बन जाता है। उसके बाद हम देखें क्लोरोफिल बी की स्ट्रक्चर, देखो ये क्लोरोफिल बी की स्ट्रक्चर दिखाई है, इसमें कार्बन नंबर तीन पे सिर्फ क्या दिखा दिया है, ये यहाँ फाइटोल रिंग होगी, यहाँ क्या दिखा दिया है, फॉर्मिल समूह, जबकि ए में क्या था, मिथाइल। और बैक्टीरियो क्लोरोफिल में इस दो नंबर कार्बन पे, जहाँ क्लोरोफिल ए में यहाँ क्या था, विनाइल ग्रुप, इस ग्रुप को बोलते हैं विनाइल, जबकि बैक्टीरियो क्लोरोफिल में यहाँ इस दो नंबर कार्बन पे जो C S two C S three था उसके जगह ये एसिटल ग्रुप जुड़ गया है, जिसे कहते हैं बैक्टीरियो क्लोरोफिल। उसके बाद हम देखें फोटोसिंथेसिस का, सॉरी क्लोरोफिल का सिंथेसिस किस प्रकार से होता है। तो इसका क्लोरोफिल का जैव संश्लेषण है वो किस किससे स्टार्ट होता है, एक तो सक्सिनाइल कोएंजाइम ए होता है, ये सक्सिनाइल कोएंजाइम ए है वो क्रेब्स चक्र का मध्यवर्ती उत्पाद है। जब आपने क्रेब्स चक्र पढ़ा है तो उसमें देखा होगा कि वहाँ पे सक्सिनाइल कोएंजाइम ए बनता है और साथ में तो ये तो हो गया क्रेब्स चक्र का मध्यवर्ती उत्पाद है और एक ग्लाइसिन एमिनो अम्ल है। ये दोनों मिलकर किस संश्लेषण स्टार्ट करते हैं, क्लोरोफिल ए का। तो इसके क्लोरोफिल ए के संश्लेषण में सबसे पहले ग्लाइसिन और सक्सिनाइल कोएंजाइम ए हैं वो एनएडी और एटीपी की प्रेजेंस में क्या बनाते हैं, alpha amino beta keto adipic अम्ल। अब ये alpha amino beta keto adipic अम्ल है वो पायरिडॉक्सिल फॉस्फेट कोएंजाइम है, कोएंजाइम है और ये अमीनो लिवोलिनिक अम्ल सिंथेटेज है। और यहाँ पे CO2 निकलेगी और ये क्या बन जाएगा, डेल्टा अमीनो लिवोलिनिक अम्ल ए एल ए बन जाएगा। अब ये इससे ये वाला एंजाइम काम में आएगा और दो अणुओं का क्या होगा? संघनन होगा और दो वाटर मॉलिक्यूल निकलेंगे और इससे बनेगा पोर्फोबिलिनोजन पीबीजी। ये पोर्फोबिलिनोजन है, ये यूरोपोरफायरिनोजन फ़र्स्ट सिंथेटेज तथा यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड सिंथेटेज, इनकी प्रेजेंस में इसके चार मॉलिक्यूल होते हैं, उनका संघनन होगा, कंडेंसेशन होगा और चार मॉलिक्यूल किसके निकलेंगे? अमोनिया के। और यूरोपोरफायर पोरफायरिनोजन थर्ड बनेगा। अब यूरोपोरफायरिनोजन थर्ड से यूरोपोरफायरिनोजन डी कार्बोक्सिलेज थर्ड एंजाइम की प्रेजेंस में डी कार्बोक्सिलेज है तो यहाँ भी सी ओ टू हटेगी तो चार मॉलिक्यूल सी ओ टू के हटेंगे और कोप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड बनेगा। इस कोप्रोपोरफायरिनोजन थर्ड से कोप्रोपोरफायरिनोजन ऑक्सीकारी डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम O two की प्रेजेंस में आ, क्या बनेगा इससे? प्रोटोपोरफायरिनोजन नाइन्थ। इसका जब ऑक्सीडेशन होगा तो प्रोटोपोरफायरिन नाइन्थ बनेगा। प्रोटोपोरफायरिन नाइन्थ में मैग्नीशियम आयन जुड़ने से मैग्नीशियम प्रोटोपोरफायरिन पोरफायरिन नाइन्थ बनेगा। उसके बाद ये मैग्नीशियम प्रोटोपोरफायरिन नाइन्थ से मिथाइल एस्टरेज और एस एडिनोसिल मिथियोनिन की प्रेजेंस में magnesium protoporphyrin ninth monomethyl ester बनेगा और इससे प्रोटोक्लोरिफाइड बनेगा। अब ये प्रोटोक्लोरोफाइड बन जाता है प्लांट में, उसके बाद अगर प्लांट को प्रकाश नहीं मिलता, लाइट नहीं मिलता है, तो वो आगे इस क्लोरोफिल ए में चेंज नहीं हो पाता और वो इटियोलेटेड हो जाता है, येलो कलर का हो जाता है, क्योंकि उस टाइम उसमें केरोटिन तो बनेगा तो येलो कलर का होगा, लेकिन वो ग्रीन नहीं होगा, क्योंकि उसका जो प्रोटोक्लोरोफाइड है वो प्रकाश की प्रेजेंस में किसमें चेंज होता है, क्लोरोफिल ए में। तो जब तक इसको प्रकाश नहीं मिलेगा तब तक ये नहीं चेंज होगा। तो प्रकाश की उपस्थिति में क्लोरोफिलाइड ए में चेंज होगा और क्लोरोफिलाइड ए है उसमें अब फाइटोल रिंग जुड़ेगी, जो टेल है फाइटोल वो, और ये किसमें चेंज हो जाएगा, क्लोरोफिल ए में। तो ये किसका फॉर्मेशन हो गया है, क्लोरोफिल ए का। अब इस क्लोरोफिल का संश्लेषण है वो कई एक्सटर्नल और इंटरनल फैक्टर से भी प्रभावित होता है, और कई तत्व जैसे magnesium, iron, manganese, copper, zinc, इनके अभाव में भी फोटोसिंथेसिस पे प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब ये हमने किसका सिंथेसिस देखा, क्लोरोफिल ए का। अब क्लोरोफिल बी में हमने देखा था सिर्फ क्लोरोफिल का जो तीन नंबर कार्बन है उसका जो मिथाइल ग्रुप है सी एच थ्री, वो किससे प्रतिस्थापित हो जाता है, फॉर्मिल ग्रुप से। तो माना जाता है कि क्लोरोफिल बी का सिंथेसिस भी ऐसे ही होता है, पहले क्लोरोफिल ए बनता है और फिर इसका मिथाइल ग्रुप है वो फॉर्मिल ग्रुप से रिप्लेस हो जाता है। तो इसके लिए सिल्क नामक वैज्ञानिक ने दो संभावित परिपथ दिए हैं। उन्होंने कहा कि एक तो क्या हो सकता है कि ये पहले जो सी एस थ्री समूह है, मिथाइल समूह है, वो एथेनॉल में बने, बदले C S two, C two H five O H और उसके बाद उसका ऑक्सीडेशन होके फॉर्मेल्डिहाइड बन जाए, फॉर्मिल ग्रुप बन जाए। दूसरा हो सकता है डायरेक्ट मिथाइल का ऑक्सीडेशन होकर डायरेक्ट ही क्या बन जाएगा, सी एच ओ बन जाएगा। तो ये था इनका क्लोरोफिल का सिंथेसिस ए और बी का। अब ऐसे ही हम देखें कि जैसे इसमें क्लोरोफिल में मैग्नीशियम आयन है और इसकी पूरी क्लोरोफिल की स्ट्रक्चर है, वैसे ही जो मेटल पोरफायरिन होते हैं, जैसे ब्लड में जो पिगमेंट होता है हीम है या फिर साइटोक्रोम है, इनके, इनका भी संबंध है वो बहुत निकट का होता है, क्योंकि अगर इनकी भी स्ट्रक्चर देखें तो हम, हमें मिलता है कि जहाँ पे इनमें पोरफायरिन भाग में क्लोरोफिल में मैग्नीशियम है, उनमें वहाँ पे अगर हीम है तो उसमें क्या होता है, आयरन होता है, एफ ही होता है। लेकिन एक तो क्या चेंज हुआ, एक तो मैग्नीशियम की जगह उसमें मेटल पोरफायरिन, दूसरे में जैसे हीम में क्या होगा, आयरन होगा, लेकिन उसमें ये फाइटोल रिंग नहीं होती है। Thank you.